नमस्कार, Kotputli education में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं पंकज शेरावत उपस्थित हूं आपके सामने महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। आज हम बात करने वाले हैं Rajasthan university first year non college विद्यार्थियों के लिए। यहाँ पर विद्यार्थी काफ़ी कंफ्यूज चल रहे हैं कि इनका syllabus कौन से होने वाला है। काफ़ी विद्यार्थियों को syllabus डाउनलोड करना अभी नहीं आ रहा है, इसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। कौन से सब्जेक्ट आपके होने वाले हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे। हालांकि काफ़ी वीडियो मैंने डाल दिए हैं, फिर भी काफ़ी विद्यार्थी जो syllabus डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं उसके लिए परफेक्ट वीडियो फॉर syllabus यहाँ पर अपलोड किया जा रहा है, ध्यान रखें। अब इसके बाद में अपने अपने सब्जेक्ट जो आपने फॉर्म में भरे हैं, सबसे पहले आपको बता दूं Rajasthan university first year non college में सेमेस्टर है। आपके फॉर्म में देखना, ऊपर फॉर्म में लिखा हुआ आता है semester first and semester second non college, यानी कि आपके सेमेस्टर होने वाला है और दोनों सेमेस्टर की एग्जाम आपकी अप्रैल माह में होंगी। अब थोड़े दिनों में आपका टाइम टेबल आ जाएगा और उसके बाद में आपके टाइम टेबल में एग्जाम डेट्स देखने को मिल जाएंगी, फिर आपके एग्जाम हो जाएंगे। अब कब तक होंगी या तो यूनिवर्सिटी बताएगा। अब काफ़ी विद्यार्थी कहेंगे अप्रैल के पहले सप्ताह में होंगी, अप्रैल में लास्ट में होंगी, चुनाव के बाद में होंगी, तो टाइम टेबल आएगा तभी पता चलेगा। अभी आपको क्या करना है, syllabus देखना है, उसके हिसाब से आपको पढ़ाई करनी है। बात करते हैं, देखो गूगल आपके पास होता है। दूसरी चीज़ और बता देता हूँ, जब दोनों सेमेस्टर के exam first year non college के B A B S C B com Rajasthan university first year non college के दोनों सेमेस्टर के एग्जाम एक साथ हो रहे हैं, यानी फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम एक साथ होंगे। यह केवल rajasthan university में ऐसा है, बाकी यूनिवर्सिटी में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उनका हर सेमेस्टर का एग्जाम अलग अलग हो चुका, फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम हो चुके हैं बाकी के, लेकिन rajasthan university में फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम एक साथ होंगे, ये ध्यान रखिए बात। और अप्रैल में एग्जाम होंगे, डेट्स तो थोड़े दिनों बाद पता चलेगी जैसे टाइम टेबल आएगा, अभी थोड़ा इंतजार करेंगे। अब बात करते हैं syllabus के बारे में कि syllabus कौन सा होने वाला है। तो दोनों सेमेस्टर एक साथ हो रहे हैं तो दोनों सेमेस्टर का syllabus आपको पढ़ना है, ये ध्यान रखें। रेगुलर और नॉन कॉलेज का एक ही syllabus है, बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। बात करते हैं यहाँ पर देखो syllabus कैसे डाउनलोड करते हैं, तो आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है, गूगल आप सभी के पास में अवेलेबल होता है। गूगल पे चलते हैं, देखो यहाँ पे लिख देंगे U N I U N I R S है ना, ये टाइप कर देते हैं जैसे मैंने टाइप किया हुआ है पहले। यहाँ पे देखो syllabus का ऑप्शन आता है, syllabus पे चलते हैं, यहाँ पे क्लिक किए, syllabus पे जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे वेबसाइट आपके सामने खुल जाती है। अब आपके जब मैं कह रहा हूँ कि सेमेस्टर है तो कौन सा आएगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी देखने को मिलेगा, तो न्यू जहाँ पे लिखा हुआ उसको क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखो मैंने न्यू एजुकेशन पॉलिसी को क्लिक कर दिया। अब देखो काफ़ी विद्यार्थी कहेंगे कि हमारा syllabus कौन सा है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पे सब्जेक्ट कोड की डिटेल्स हैं, कॉमर्स वाले की, साइंस वाले की, फाइन आर्ट्स की, आर्ट्स की, और यूजी प्रोग्राम में जो वैल्यू एडेड कोर्स हैं, स्किल एनहेंसमेंट कोर्स हैं, उनके सब्जेक्ट कोड दिए हुए हैं। आपको अगर सब्जेक्ट में कंफ्यूजन हो कोड सा, कौन सा कोड कौन सा सब्जेक्ट का, तो पहले कोड अगर देखने तो आपको यहाँ से देखना, डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना, आपको सब्जेक्ट के कोड देखने को मिल जाएंगे। आपके फॉर्म में जो आपने फॉर्म भरा है उसमें ऑलरेडी कोड अवेलेबल है, देखने की आवश्यकता नहीं है, उसको बस फॉर्म में देख लेंगे जो जो सब्जेक्ट आपके पास है। अब देखो जनरल इंग्लिश का पेपर लगेगा, जिसने भराया ध्यान रखे इंग्लिश का syllabus आपके पास देखने को मिल रहा है। डीफ डम्ब और ब्लाइंड वालों का आपको नहीं देखना, जो अंधे गूंगे बहरे हैं ध्यान रखें, डीफ डम्ब एंड ब्लाइंड है ध्यान रखें, उनको ये वाला देखना है सेकंड नंबर का। बाकी जो बिल्कुल ओके हैं उनके लिए ऊपर वाला रहेगा, ध्यान रखें। एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स में आएगा इंग्लिश, हिंदी में आएगा एबिलिटी एच I N लिखा हुआ है, हिंदी का हो गया। इसके बाद में स्किल एनहांसमेंट कोर्स है, ध्यान रखें स्किल वाले कोर्स बहुत हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्किल वाले बहुत कोर्स आपके पास अवेलेबल हैं, वैल्यू एडेड कोर्स, इनका पता कैसा चलेगा? अभी 15 से 20 कोर्स हैं देखने को मिल रहे हैं, तो अपना जो फॉर्म आपने भरा है ध्यान रखें, उसमें फॉर्म का प्रिंट आपके पास अवेलेबल होगा, नहीं होगा तो यूजर आईडी से लॉगिन करके निकाल लेना। आपने कौन कौन से भरे हुए हैं, न्यूट्रिशन भरा है या फिर बात करूँ कंप्यूटर भरा है, और भी बहुत से हैं फंडामेंटल से रिलेटेड या फिर और भी टैक्सेशन वगैरह से रिलेटेड काफी भरे होंगे, वो यहाँ पे चेक करने हैं। किसी ने आनंदम भर दिया होगा तो जो भी है अपना अपना यहाँ पे syllabus चेक करेंगे जिसको ओपन करेंगे। देखो यहाँ पे syllabus आएगा, जैसे स्किल की बात कर लेते हैं तो स्किल वाले में जैसे मैंने पीडीएफ ओपन यहाँ पे मैं करता हूँ, पीडीएफ डाउनलोड होने दो फिर आपको बताता हूँ सारा उसके बारे में। देखो सारे syllabus आपको देखने को मिलेंगे, कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, बस थोड़ा सा प्रयास आपको करना है कि जो आप चीजें कर रहे होते हैं उसको देखा करें अच्छे तरीके से। ये स्किल वाला यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, जैसे डाउनलोड होगा मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स। जैसे स्किल कोर्स हो, एनहांसमेंट कोर्स हो, ये 20-20 कोर्स हैं, लगभग 20 से 15 कोर्स हैं। आपको तो दो दो तीन तीन ही मिले थे यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए, सेलेक्ट करने के लिए, तो जो भी अवेलेबल थे जो आपने किए हैं वो यहाँ पे देख लेना, ये फॉर्म से मिला लेना, आपके पास अवेलेबल होंगे, ठीक है। ये पिछला syllabus कोई मैंने डाउनलोड किया था वो डाउनलोड हो रहा है। यहाँ पे बात करते हैं स्किल वाले कोर्स को मैंने ओपन कर लिया, RAJASTHAN UNIVERSITY skill enhancement course आ गया। ये फर्स्ट सिक्स सेमेस्टर की बात आ गई, ध्यान रखें। ये आपके सब्जेक्ट की लिस्ट आ गई, देखो कंप्यूटर फंडामेंटल, ये साइड वाली लाइनों को भूल जाइए अब, है ना, प्रैक्टिकल थ्योरी इन सभी को, नॉन कॉलेज प्रोवाइडेड, ये इन सभी को भूल जाइए। बस यहाँ पे देखें कि पी लिखा हुआ है तो प्रैक्टिकल है, और टी लिखा हुआ है तो थ्योरी है, और टी और पी लिखा हुआ है तो थ्योरी और प्रैक्टिकल है, ध्यान रखिए। तो ये क्या हो गया, स्किल एनहेंसमेंट कोर्स आपके पास देखने को मिल रहे हैं। अब जो भी आपने सेलेक्ट किया है उसका syllabus आपको देखने की आवश्यकता है। इसमें जब नीचे चलेंगे तो आपको syllabus देखने को मिल जाएगा। ये देखो किस चीज़ का है, कंप्यूटर फंडामेंटल का। इसके बारे में तो ऑलरेडी वीडियो भी डाला हुआ है, चार यूनिट आपको देखने को मिल रही है। ये किताबें हैं, पढ़ना चाहें तो, या फिर डायरेक्ट भी आप लेक्चर्स देख सकते हैं, ऑनलाइन देखने को मिल जाएंगे। दूसरा बात करें introduction to office productivity software, ऐसे सारे आपको देखने ध्यान रखें, ये देखने को मिल जाएंगे, कंफ्यूज होने की आवश्यकता आपको नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं सीधे यहाँ पर इसके आगे। अब जिसके पास में जो जो सब्जेक्ट है, देखो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है, किसी के पास ड्रामेटिक सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, इसको डाउनलोड कर लेना, ये आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। जो सब्जेक्ट आपका है वो डाउनलोड करो, उसी का syllabus देखो और वो ही पढ़ना है, ध्यान रखकर दोनों सेमेस्टर का आपको डाउनलोड करना है। ये इंपॉर्टेंट बात आपके लिए होने वाली है। दोनों सेमेस्टर इसी में देखने को मिलेंगे एक पीडीएफ में, पहले फर्स्ट सेमेस्टर है, उसके बाद सेकंड सेमेस्टर है। किसी भी syllabus को आप डाउनलोड करके देख लें, जैसे सोशोलॉजी को मैं डाउनलोड करके आपको बता देता हूँ।
इसके बाद में देखो बाकी सिलेबस सारे आ जाएंगे, इसमें साइकोलॉजी हो गया, संस्कृत हो गया। अब यहाँ पे देखो काफी लोग कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पे ब्रैकेट में संस्कृत लिखा हुआ है एक साइड में और ऊपर जाके चलते हैं तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखा होता। तो ब्रैकेट वाला जो है ऑनर्स वाले विद्यार्थियों के लिए है, कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, पास कोर्स वाला ही आपको देखना है। ये देखो सिलेबस की बात करते हैं, अपने सोशलॉजी का सिलेबस देखा था। ये देखो भैया आपके फर्स्ट सेमेस्टर में एक्सप्लोरिंग सोशलॉजी का आएगा, सेकंड में बात करें बेसिक कंसेप्ट इन सोशलॉजी आएगा, इस सेमेस्टर का नाम भी दिया हुआ है, ये ध्यान रखिए इस तरीके से। और ये 150 नंबर का पेपर आपको देखने को मिलेगा। अब एक चीज और बता देता हूँ पेपर के मार्किंग के लिए कि रेगुलर में मिड टर्म होते हैं, नॉन कॉलेज में मिड टर्म नहीं होंगे, यानी आपका पूरा पेपर आएगा, मिड टर्म वाला कोई लफड़ा नहीं है। डेढ़ सौ नंबर का पेपर तो डेढ़ सौ नंबर का ही पेपर आएगा, ध्यान रखें। इस तरह की चीजें होंगी। और बाकी कोई नोटिफिकेशन आएगा कि भाई तीस नंबर खुद से ही दे दिए जाएंगे, वो अभी तक देखो अभी यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई क्लियर नहीं हुआ है, जैसे आएगा कोई अपडेट मैं आपको बता दूंगा। इस तरीके से सारे सिलेबस आपको देखने हैं और इस हिसाब से आप पढ़ाई के लग जाएं। अब ज़्यादा समय आपके पास बचा नहीं है। जिन सब्जेक्ट्स की सीरीज आपको मिल रही है उन सीरीज के माध्यम से पढ़ें या फिर गूगल के माध्यम से पढ़ें। बाकी जिन जिन सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है, देखो नॉन कॉलेज विद्यार्थियों को काफ़ी दिक्कतें आ रही है, मुझे भी पता है, काफ़ी सब्जेक्ट का डाटा मिल ही नहीं रहा पढ़ने को। तो एक बार किस किस चीज़ का आपको डाटा नहीं मिल रहा है, ये मैंने इसलिए वीडियो बनाया ताकि आप लिख सको कि किस चीज़ का डाटा आपको नहीं मिल रहा। वो डाटा आप यहाँ पे कमेंट करेंगे, ध्यान है कि आपको ये दिक्कतें आ रही हैं नॉन कॉलेज फर्स्ट ईयर वालों को, कौन से सब्जेक्ट में क्या आ रही है। फिर उसके बारे में अलग से वीडियो आपको बनाऊंगा, बोर्ड पे, बोर्ड पे आपको पूरी चीजें समझाने वाला हूँ। नॉन कॉलेज पे ही काम करेंगे अब, यहाँ पे ध्यान रखें नॉन कॉलेज फर्स्ट ईयर के आने वाले समय में एग्जाम हो रहे हैं। अब देखो कोई नए नोटिस आएंगे नहीं, आचार संहिता लग रही है ना, गवर्नमेंट जॉब का कोई नोटिफिकेशन आएगा। तो अभी गैस पेपर के लिए एक वीडियो अवेलेबल रहेगा, जो बाकी क्लासेस के चल रहे हैं सेकंड ईयर थर्ड ईयर वालों के लिए, उनके चलते रहेंगे। नॉन कॉलेज वालों के लिए तैयारी कैसे करनी है अपने सब्जेक्ट के हिसाब से वीडियो आपको देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। जहां जहां दिक्कत लग रही है वहां वहां पे आपको मैसेज करना है, ध्यान रखिए इस वीडियो पे। तो जुड़े रहेंगे चैनल के साथ, उम्मीद है सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। सिलेबस से रिलेटेड जितने भी सवाल थे वो कंफ्यूज, अब जो जितना भी कंफ्यूजन था हट गया होगा। ये कॉमर्स का है, देखो कॉमर्स का देख लो भैया, यहाँ पे ये फाइन आर्ट्स का वगैरह का हो गया, जो भी आपके पास है ध्यान रखिए सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। साइंस से रिलेटेड हो गया, कहीं पे भी कंफ्यूजन की आवश्यकता नहीं है, बाकी चीजों को देखना ही नहीं है। ये केवल नॉन कॉलेज फर्स्ट सेमेस्टर का, सेकंड सेमेस्टर का वीडियो मैंने बताया, non college first year Rajasthan university का, जिसका दोनों सेमेस्टर का एग्जाम एक साथ होने वाला है। जुड़े रहेंगे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सवाल किया करें, जिससे कि आने वाले समय में आपकी समस्याओं पे काम हो तो सारी चीजें मुझे भी देखने को मिलेंगी, कहाँ पे वीडियो बनना चाहिए, क्या चीजें समझ में नहीं आ रही। जुड़े रहेंगे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.